रोटी बनाते वक्त एक चम्मच मिलाएँ और देखिए तेज़ी से आपका बेली फैट और वज़न दोनों कम होना शुरू हो जाएँगे और कुछ ही दिनों में।
सो फ्रेंड्स, क्या आप चाहते हैं कि आप रोटी भी खाएँ और आपका बेली फैट भी ना हो, आपका वज़न भी ना बढ़े और आप जितनी चाहें रोटियाँ खा सकते हैं? जी हाँ, आज मैं आपको बहुत ही अच्छा एक उपाय बताने वाली हूँ। एक चम्मच आपको मिलाना है अपनी रोटी में और आप देखोगे कि वही रोटी आपका वज़न कम करने में मदद करेगी, आपका बेली फैट कम करेगी और आप जितनी चाहे रोटियाँ खाओ आपका वेट नहीं बढ़ेगा। फ्रेंड्स, हम वज़न कम करना चाहते हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं, बेली फैट कम करना चाहते हैं, लेकिन चाहते हैं डाइट भी ना करें और हमारा वज़न कम हो जाए। हम एक की जगह चार पाँच रोटियाँ अगर खा सकते तो कितना अच्छा होता और हमारा बेली फैट भी नहीं बढ़ता, हमारा वज़न भी नहीं बढ़ता, जितनी चाहे रोटियाँ हम खा सकते। जी हाँ, आज की रोटी बिल्कुल वैसे ही बनेगी। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आप रोटियाँ खाएँ और आपका बेली फैट कम हो जाए, आपका वज़न कम हो जाए, तो रोटियों में कुछ चीज़ें, जो रोटी आप रेगुलर खाते हैं आटे की, उसमें आपको कुछ चीज़ें मिलानी है। बस इन चीज़ों को अगर आपने अपनी रोटी में मिला लिया तो आपको आप खुद देखोगे कि यही रोटी आपकी वेट लॉस रोटी बन जाएगी। जी हाँ, आप रोटी भी खाओगे, आपका वज़न भी कम होता रहेगा। लेकिन मैं आपको कुछ टिप्स ज़रूर देना चाहूँगी, जैसे कि मैं हर वीडियो में आप लोगों से बोलती हूँ, इन बातों का ध्यान आपको ज़रूर रखना है अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, अपना बेली फैट कम करना चाहते हैं। पहली बात, मीठा, मीठी चीज़ें और चीनी, इन तीनों चीज़ों से थोड़ा परहेज। ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि आपको बिल्कुल नहीं खाना है। आप कहेंगे तो क्या खुशी के, कोई खुशी का मौका है या कोई खुशखबरी है या किसी शादी पार्टी में गए हैं तो क्या हम मीठा ना खाएं? बिल्कुल खाएंगे आप, ज़रूर खाइए, लेकिन ओकेशनली खाइए आप। जैसे आप कोई खुशखबरी है, कोई आ, किसी ने आपको मीठा खाने के लिए दिया है, आप खाओ उस टाइम एक मीठा खाओ, ठीक है, एक लड्डू खाया आपने, एक बर्फ़ी खाई आपने, किसी का बर्थडे है, केक कटा है, केक खाना है आपको, एक छोटा सा पीस आप केक ज़रूर खाइए। जी हाँ, सबका मन भी तो रखना है और अपने मन में भी जो इच्छा है कि हाँ थोड़ा सा लालच है, थोड़ा केक खाने का लालच है, थोड़ा लड्डू जलेबी वगैरह खाने का भी लालच है, बिल्कुल इन्हें आप खाइए, लेकिन आपको अपनी लिमिट्स ध्यान रखनी है। एक जलेबी खाइए, ठीक है, मैं दो दिन एक जलेबी खा लिया, दो दिन मैंने फिर कोई मीठा वीठा नहीं खाया, दो दिन बाद फिर मैंने एक बर्फ़ी खाई। इस तरह से लिमिट्स रखिए। ऐसा नहीं कि भर भर के आप मिठाइयाँ खाए जा रहे हैं और लगातार हर रोज़ खा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है आपको। सिर्फ एक या दो खाइए, एक दिन दो दिन बाद बाद खाइए आप, अपनी मनचाही मीठी चीज़ ज़रूर खाइए। और अब बात आती है चीनी की। चीनी सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है चाय में। चाय में हम दो चम्मच तीन चम्मच जितनी चाहे चाय मीठी उबाल उबाल के चाय हम बनाकर इसे पीते हैं, जो कि बहुत बुरा होता है। बेली फैट, खासकर बेली फैट को बढ़ाता है इस तरह की चाय।
बिल्कुल ना पिएँ इस तरह की चाय। चीनी अगर आपको डालनी है, चाय में उबाल उबाल के इस तरह से चीनी डाल के मत पिए। चीनी आप ऊपर से अलग से डालें, एक चम्मच, आधा चम्मच आधा चम्मच चीनी डालें एक कप चाय में। आधा चम्मच चीनी डाल के उसे चम्मच से घोल कर उसे आप पीजिए। तो ये नुकसान आपको कम करेगी थोड़ा। तो इस तरह से चीनी को धीरे धीरे कम करते करते आप चाय में चीनी लेना बिल्कुल बंद कर दें। तो ये आपके बेली के लिए और आपके वज़न दोनों के लिए ही अच्छा होगा। बहुत जल्दी आपका बेली और वज़न दोनों कम हो जाएँगे। और अब बात आती है मैदे वाली चीज़ें। मैदा, बिस्किट में सबसे ज़्यादा मैदा होता है। बिस्किट जो बनते हैं वो मैदे से ही बनते हैं। तो कोशिश करें इस तरह की बिस्किट्स घर में बनाने की। अब अभी तो जो कुकिंग वाले वीडियोस होते हैं उसमें आपको दिखाते हैं कि तवे पर आप किस तरह से बिस्किट बना सकते हैं, कढ़ाई में किस तरह से, फ्राइंग पैन में किस तरह से बिस्किट बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको ओवन या ऐसा कुछ चाहिए बिस्किट बनाने के लिए, तो आप इजीली घर पर बिस्किट बनाइए, आटे की बिस्किट बनाइए। ज्वार, बाजरा, रागी, नाचनी का आटा, इस तरह के आटों को मिक्स करके आप बिस्किट घर पर बनाइए और उन बिस्किट्स को खाइए। उन बिस्किट्स को बनाकर आप रख दीजिए, ओट्स के बिस्किट। तो इस तरह के बिस्किट आप जब भी आपको भूख लगे या चाय के साथ खाना है तो खाइए। मैदे वाली बिस्किट अगर जितना ज़्यादा आप खाएंगे आपके बेली फैट को भी बढ़ाएगा, आपके वज़न को भी बढ़ाएगा। और मैदे वाली, मैदा किस में होता है? समोसा, कचौड़ी, इस तरह की चीज़ों में भी काफ़ी मैदा होता है। वाइट ब्रेड, सफ़ेद वाला जो ब्रेड आता है, इसमें भी काफ़ी सारा मैदा होता है, मैदे से बना होता है। तो मैदे वाली चीज़ों को भी आपको अवॉइड करनी है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही खाना आप बंद कर दें, बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। जैसे कि मैंने कहा ओकेशनली, कभी कभार आप मैदे वाली चीज़ें ज़रूर खाइए। ठीक है, किसी के घर गए आप या आपके घर में मेहमान आए हैं तो कचौड़ी, समोसे, पकोड़े वगैरह सब आए हैं, मतलब लाया लाए हैं आप लोग, तो सब मिलकर खाएंगे। तो एक चीज़ खाइए, कोई भी एक चीज़, या एक समोसा आपने खा लिया या एक कचौड़ी आपने खा ली, इस तरह से अपने लिमिट्स को कंट्रोल में रखिए। तो इस तरह से आपका वज़न और बेली फैट इतनी आसानी से कम होगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि कितनी इजीली मेरा बेली फैट या मेरा वज़न कम हो गया है। बस इन छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान रखना है। और रोटी खाने के साथ ही साथ आपको पीना है काफ़ी सारा पानी। आप जितनी ज़्यादा रोटी खाएंगे उतना ज़्यादा आपको पानी पीना है। आठ से दस गिलास पानी आपको ज़रूर पीना है, क्योंकि यही पानी उस रोटी को पचाने में आपको मदद करेगी, आपका पेट साफ रखने में, आपकी बॉडी से चर्बी को पिघाल कर निकालने में मदद करेगी। इसलिए पानी, बहुत सारा पानी ज़रूर पिए, तो ये भी वेट लॉस करने में आपको मदद करेगी। बाकी वेट लॉस ड्रिंक ज़रूर पीजिए एक से दो। और जो रोटी आपको बनानी है, चलिए अब बताती हूँ कि कैसे आप कौन सी रोटी बनाकर या रोटी में क्या मिलाकर खाएं जिससे कि आपका बेली फैट भी ना हो, आपका वज़न भी ना बढ़े और आप जितनी चाहे रोटियां खा सकते हैं। चलिए देखते हैं।
तो फ्रेंड्स, रोटी जब भी बनाएं आप आटे की रोटी बनाएं। चक्की वाला आटा हो तो बहुत अच्छा है, और जिस आटे में चोकर होता है या भूसी जो होती है, भूसी या चोकर समेत आटा अगर लें तो सबसे अच्छा है। तो अगर एक कप आटा है तो उसमें एक चौथाई कप आपको मिलाना है बेसन और आधा कप आपको मिलाना है नाचनी का आटा या रागी का आटा। रागी या नाचनी का जो ये आटा होता है ये बेली फैट को कम करने में बहुत तेज़ी से मदद करता है, बहुत जल्दी वज़न घटाता है। तो आपको मिलाना है आधा कप नाचनी का आटा या रागी का आटा। तो यहाँ पे मैंने एक कप लिया है गेहूं का आटा, आधा कप लिया है नाचनी का आटा और एक चौथाई कप लिया है मैंने बेसन। तीनों चीज़ें इसमें डालने के बाद अब आप डालें इसमें स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक। तो इसमें यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक और इसके बाद आप डालें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और इसके बाद डालें थोड़ा सा जीरा पाउडर। जीरा आप कच्चा जीरा पाउडर डालें, भुना नहीं डालें। और इसके बाद आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और इस तरह का आटा बनाकर आप एक कंटेनर में भर के रख दें, जिससे आपको रोज़ाना मिलाने की ज़रूरत नहीं होगी। आप इसे एक कंटेनर में भर के रख दें, जब भी आपको रोटी बनानी हो तब ये वाला आटा निकाल कर आप रोटी बनाएं। और एक ज़रूरी चीज़ आप रोटी में हर रोज़ डालें वो है मेथी। चाहे वो ताज़ी वाली मेथी हो, चाहे वो कसूरी मेथी हो। अगर सूखी मेथी के पत्ते हैं, मेथी सर्दियों में ही मिलती हैं, बारह महीने तो आपको नहीं मिलेंगे, सिर्फ सर्दियों में मेथी मिलता है। तो मेथी के पत्तों को आप सुखा कर रख दें, छाँव में सुखाएं और सुखाकर पूरे साल के लिए स्टोर करके रख दें। सूखी हुई मेथी की पत्तियों को भी आप आटे में मिलाकर एक कंटेनर में भर के रख दें, जिससे जब भी आप रोटी बनाएं तो इसी आटे से रोटी बनाएं। तो आज मैं यहाँ पे ताज़ी मेथी की पत्तियों को बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ कप ताज़ी मेथी की पत्तियों को अच्छे से छोटे-छोटे टुकड़ों में बिल्कुल काट लें, अच्छे से इसका इसको चॉप कर लें आप। और इसके बाद आपको क्या करना है, आप तवे पर या सूखी कढ़ाई में थोड़ा सा इसे चला लें, जिससे इसका पानी थोड़ा सा सूख जाए। तो इस तरह से आपको चला लेना है। और अगर सूखी मेथी की पत्तियां हैं या आपके पास कसूरी मेथी है तो उसी आटे में आप दो चम्मच भरकर आपको मेथी, सूखी मेथी मिला लेनी है। तो ये देखिए, अब मैंने यहाँ पे ये वाला मेथी इसमें डाल दिया है इस तरह से। तो क्योंकि मैंने यहाँ पे ताज़ी मेथी की पत्तियाँ बना डाली हैं तो ये आटा तो मैं अभी ऐसे स्टोर करके नहीं रख सकती, इसे मुझे पूरी सारी जो जितना भी आटा है यहाँ पे ये सारे आटे का ही रोटी मुझे बना लेना है। लेकिन इस आटे को गूंथ कर आप फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में दो दिन के लिए रख सकते हैं आराम से। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मैं इस आटे को गूंथ लूँगी यहाँ पे।
तो आपको क्या करना है, इसी तरह से आप आटा बनाकर वेट लॉस रोटी जो है आपको अगर खानी है तो इसी तरह की जो वेट लॉस आटा आपने, आप घर पर बनाएँ खुद के लिए और इसी तरह से इसे स्टोर करके रख दें। और जब भी नाश्ते में हो या लंच में हो या डिनर में जब भी आपको रोटी खानी है, इसी का आटा निकालें और इसी की रोटियाँ बनाकर खाएँ। अगर पराठा खाना है तो इसी आटे की पराठा, इसी आटे का पराठा भी बनाकर आप खाएँ। चाहे तो इस पराठे, भरवा पराठा बना सकते हैं आप, पनीर डालकर या कोई और सब्जी डालकर, कुछ भी डालकर, आलू डालकर आप पराठा भी बनाकर इस आटे का खा सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि मैं इसी तरह से आटा बनाकर फ्रिज में दो दिन के लिए रख देती हूँ, तो जब भी मुझे खाना होता है तो मैं इसी आटे की रोटी या पराठा बनाकर खा लेती हूँ। तो पराठा भी अगर आपको बनाना है तो चलिए बताती हूँ कि वेट लॉस पराठा आप कैसे बनाएँगे। इसी आटे का पराठा आप ऐसे बनाएँ कि तवे पर दोनों तरफ से आप अच्छे से सेंक लें। और रोटी अगर बनाना है तो रोटी आप जैसे गैस पर सेकते हो वैसे ही आपको सेंक लेना है। और पराठा अगर बनाना है तो आधा छोटा चम्मच आप घी डालकर पराठा बनाएं। घी में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है, घी में गुड कोलेस्ट्रॉल होता है। घी हमारे वेट लॉस करने में मदद करता है और घी वज़न बढ़ने नहीं देता अगर घी को सही मात्रा में इस्तेमाल किया जाए। और घर का बना घी हो तो सबसे अच्छी बात है। इस तरह से थोड़ा सा घी ही आपको लेना है और इस तरह से आपको पराठा बनाना है। बस रेडी हो गया मेरा वेट लॉस पराठा। चाहे आप रोटी बना लें, उसमें थोड़ी सी घी लगा लें, या इस तरह से हल्का सा घी लगाकर पराठा भी बना सकते हैं। और साथ में अपनी मनपसंद कोई भी सब्जी ले लें। जैसे यहाँ पर मैंने टमाटर, कैप्सिकम और पनीर की सब्जी, थोड़ा सा प्याज और लहसुन काट कर मैंने इसमें डाल दिया है और थोड़े से मसालों के साथ मैंने बना लिया है। तो बस यही एक रोटी और प्लेट भर सब्जी हो गया मेरा वेट लॉस डिनर या वेट लॉस लंच। इस तरह से आप खाकर आप अपना भी वज़न कम कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स।
सो, आज का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। आगे भी आप लोगों के साथ इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोस मैं शेयर करती रहूँगी। फिर मिलूंगी आप लोगों के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।